किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं आदर्श और आप देख रहे हैं Adarsh Agri Junction YouTube channel. दोस्तों, हम बात करेंगे सरसों के बारे में। सरसों की खेती भारत में बहुत से क्षेत्र में की जाती है। सरसों की खेती से किसान काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। अगर आप सरसों की खेती कर रहे हैं और आप ज़्यादा उत्पादन लेना चाहते हैं तो विशेष तौर पर आपको तीन चार बातों का ध्यान रखना है। अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो आप अपने सरसों का उत्पादन भी अच्छा ले लेते हैं और आप अच्छा मुनाफा कमा लेते हैं। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाली घंटी को दबाकर बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। किसान भाइयों, कुछ दिनों में सरसों की बुआई का समय नज़दीक आ रहा है। ऐसे में अगर किसान शुरुआत से सरसों की खेती में कुछ विशेष बातों का ध्यान रखें तो अपने उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। तो पहली चीज़ ये आती है उन्नत किस्म के बीजों का चयन। किसान भाइयों, अगर आप सरसों की खेती कर रहे हैं और अच्छी पैदावार ले, लेना चाहते हैं तो आपको हाइब्रिड उन्नत किस्म के बीजों का चयन करना है। अलग-अलग क्षेत्र के हिसाब से मार्केट में कई प्रकार की उन्नत किस्में आती हैं। हमारे चैनल पर भी आपको वीडियो मिल जाएगा। सरसों की उन्नत किस्मों की बात करें तो बहुत सी वैरायटी प्रचलित हैं, जैसे कि पायोनियर की पैंतालीस एस छियालीस और बायर की बावन बाईस और कई सारी वैरायटी उपलब्ध हैं। तो आप अपने क्षेत्र के हिसाब से उन्नत किस्मों का चयन करें। साथ ही बुआई से पहले बीज का उपचार ज़रूर करें। इसके अलावा अगर आप सरसों की खेती कर रहे हैं और अच्छा मुनाफा कमाना चाहते हैं तो सरसों की बुआई आपको सही समय पर करनी है, ताकि आपके फसल में किसी भी प्रकार के कीटों का प्रकोप कम से कम देखने को मिले। सरसों की बुआई के समय की बात करें तो सरसों की बुआई सितंबर के अंतिम सप्ताह से अक्टूबर मध्य तक आप कर सकते हैं। इसके अलावा सरसों एक तिलहनी फसल है। बुआई के समय आपको कुछ विशेष खादों का प्रयोग करना चाहिए। जो भी खाद आप देना चाहते हैं वो बीजों की बुआई से पहले देना चाहिए। जिन जिन खादों का प्रयोग करना है तो आपको हमारे अगले वीडियो में बताया गया है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाके आप देख सकते हैं। किसान भाइयों, सरसों एक तिलहनी फसल है, इसलिए इसमें सल्फर की आवश्यकता होती है। अगर आप बुआई से पहले खेत की तैयारी के समय में सल्फर का प्रयोग करते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदे मिलते हैं। किसान भाइयों, सरसों की खेती में आप कम से कम लागत में ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं।
किसान भाइयों, अगर आप सरसों की खेती कर रहे हैं तो आपको संतुलित बीज दर आपको खेत में डालना है। प्रति एकड़ की दर से आपको एक से डेढ़ किलो बीज डालना चाहिए। अगर आप ज़्यादा बीज डालते हैं तो पौधे पास पास आ जाते हैं तो उत्पादन ज़्यादा नहीं मिल पाता है। अच्छी पैदावार के लिए संतुलित बीज दर रखना है, जिससे पौधे निश्चित दूरी पर रहें, उसमें ज़्यादा फुटाव आए और फसल का उत्पादन अधिक हो। तो दोस्तों, आपको इन्हीं चार बातों का ध्यान रखना है, जिससे आप सरसों की फसल में अधिक उत्पादन पा सकें और कम लागत में अच्छी पैदावार हो। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट।